Hello everyone, welcome back to another video और आपका आज की वीडियो और आज जो वीडियो हम लेकर आए हैं उसका टाइटल है,
स्वागत है। उसका टाइटल है India starts approving Chinese FDI India China friends again.
तो चलिए देख लेते हैं ये वीडियो के इसमें कितनी सच्चाई है, लेकिन उससे पहले
इस वीडियो का चैनल का ओरिजिनल लिंक आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा हमारे ब्लॉगिंग चैनल का लिंक, Instagram का लिंक भी हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें।
तो चलिए देख लेते हैं video.
Hey guys, welcome to World Affairs. मैं हूं प्रशांत धवन और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, क्या भारत और चीन के रिलेशन बहुत ही तेजी से सुधरने वाले हैं इन द फ्यूचर, क्योंकि संकेत इसके साफ नजर आ रहे हैं। आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने ये वीडियो अपलोड करी थी कि चाइना ने रिलीज करी है गलवान वैली क्लैश वीडियो, और इस वीडियो में चाइना ने अपने सरकारी सूत्रों से ये दिखाया कि इनके हिसाब से गलवान वैली क्लैश में क्या हुआ। इन्होंने ये भी यहाँ पर क्लेम कर दिया कि चाइना के सिर्फ चार सोल्जर्स मारे गए हैं, मगर सबसे इंपॉर्टेंट बात थी इस पूरी वीडियो की कि चाइना ने अपनी सरकारी वीडियो में भी गलवान वैली क्लैश को लेकर इंडिया का नाम नहीं लिया। पूरी वीडियो में इन्होंने ये बोला कि एक बाहरी ताकत ने हम पे हमला किया था, ए फॉरेन मिलिट्री पावर, और ये एक टाइप का संकेत था कि चाइना भी ये नहीं चाहता कि इनके देश में ज्यादा एंटी इंडिया सेंटिमेंट्स और जागे। उसके बाद से हमने देखा है कि जो पैंगोंग लेक है वहां पर डिसएंगेजमेंट काफी हद तक हो चुकी है, सोल्जर्स अब आमने सामने नहीं खड़े। और अब चाइना ने यह भी स्टेटमेंट दी है कि ब्रिक्स समिट 2021 जो इंडिया होस्ट करेगा, BRICS summit by the way इस बार होगा नई दिल्ली में, तो चाइना ने यहां पर यह कहा है कि हम बिल्कुल समर्थन करते हैं भारत का कि भारत होस्ट करे ब्रिक्स समिट 2021 और शी जिनपिंग भी इंडिया में आएंगे इस समिट को अटेंड करने के लिए। अब जब चाइना की तरफ से इस टाइप के संकेत आ रहे हैं, वो इतनी फ्रेंडली बात कर रहे हैं, तो इंडिया ने भी एक स्टेप उठाया है बेहतर रिलेशंस की तरफ। इंडिया ने यह डिसाइड किया है कि कई महीने पहले, करीब नौ महीने पहले हमने चाइना की तरफ से जो हमने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट रोक दी थी, अब धीरे-धीरे इसको क्लियरेंस देनी स्टार्ट कर दी गई है केस बाय केस बेसिस पर। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है इंडिया का। और अब कई जो न्यूज आर्टिकल्स हैं ये भी क्लेम कर रहे हैं कि बहुत ही जल्द बड़ी चाइनीज कंपनीज इंडियन मार्केट में एंटर करेगी। यहाँ पे आप देखेंगे इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है कि इंडिया 45 मेजर इन्वेस्टमेंट जो है चाइना से इनको क्लियरेंस देगा ताकि ये निवेश कर पाए भारत में। इसमें कई बड़ी कंपनीज भी शामिल है इंक्लूडिंग ग्रेट वॉल। अब ये ग्रेट वॉल ऑफ चाइना नहीं है, ये है ग्रेट वॉल मोटर्स। जिस तरीके से भारत में मारुति है, महिंद्रा है, जो वेरियस कंपनीज हैं जो बनाती हैं ऑटोमोबाइल कार, उसी तरीके से चाइना की कंपनी है ग्रेट वॉल मोटर। अब बहुत ही जल्द इनकी गाड़ी आपको भारत में भी दिखेंगी। तो पॉसिबिलिटी है कि इन द फ्यूचर बहुत ही रैपिडली, तेजी से आपको भारत और चीन के रिलेशन सुधरते हुए भी दिखाई दे। नाउ जो ये एफडीआई वाला इशू है ये समझना काफी इंपॉर्टेंट है और इससे आप समझ पाएंगे कि भारत ने कितने सही टाइम पर चाइना की इन्वेस्टमेंट रोक दी और अब सही टाइम पर हम चाइनीज इन्वेस्टमेंट को अलाउ भी कर रहे हैं। अप्रैल 2020 में गलवान वैली क्लैश से पहले, लोग समझते हैं कि गलवान वैली के बाद ये किया गया था, नहीं, गलवान वैली से भी पहले अप्रैल 2020 में ही भारत ने एक बहुत ही अच्छा स्टेप उठाया। इंडिया ने यह कहा कि जो भी हमारी नेबरिंग कंट्रीज है, जो हमारे साथ बॉर्डर शेयर करती है, उन कंट्रीज से जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आती है, एफडीआई आ रही है, इसको अभी के लिए ऑटोमेटिक क्लियरेंस नहीं मिलेगा। पहले क्या होता था कि अगर मान लो कोई चाइनीज कंपनी है, वो निवेश करना चाहती है किसी भारतीय कंपनी में, तो वो डायरेक्टली कर सकती थी। इंडिया ने कहा कि नहीं, अब आपको चाहिए यहाँ पर सरकारी क्लियरेंस। आपकी रिक्वेस्ट जाएगी पहले भारत सरकार के पास, भारत सरकार आपकी रिक्वेस्ट को देखेगी, उसके बाद आपको अनुमति मिलेगी कि आप इस भारतीय कंपनी में निवेश कर सकते हैं या नहीं। और यहाँ पे आप पूछेंगे कि इंडिया ने डायरेक्टली ये क्यों नहीं कहा कि हम बस चाइना से जो निवेश है इसको रोकना चाहते हैं, क्योंकि ये डब्ल्यूटीओ के कानूनों के अगेंस्ट होता। डब्ल्यूटीओ ये कहता है कि आप अपनी आसपास की जो कंट्रीज हैं वहां से इन्वेस्टमेंट रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं अगर आपको महसूस होता है कि आपकी जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं इसका हॉस्टाइल टेक ओवर ना हो जाए, यहां पर कोई बहुत बड़ा शेयर ना परचेज कर ले। तो भारत की जो नेबरिंग कंट्रीज हैं जैसे कि पाकिस्तान, नेपाल, चाइना, म्यांमार, बांग्लादेश, यहां से एफडीआई का ऑटोमेटिक क्लियरेंस इंडिया ने 9 महीने पहले रोक दिया था। अब ऑब्वियस ही बात है, देखो पाकिस्तान नेपाल से कोई विदेशी निवेश इतना आता नहीं है भारत में, सीधा चाइना से ही आता है। तो ये जो मूव है इसमें इंडिया ने ये बोला कि सब पे ये लागू है, मगर ये मूव प्राइमरली फोकस था चाइना पर। और तब से लेकर अब तक अगर हम देखें तो टोटल चाइना की तरफ से 12,000 करोड़ की जो इन्वेस्टमेंट की प्रपोजल है ये सामने है भारत सरकार के, क्योंकि 9 महीने जो बीते हैं यहाँ पर, इसमें कई चाइनीज कंपनीज ये चाहती है कि निवेश करना भारत में। इनिशियली कई कंपनीज ने अपनी प्रपोजल भेजी कि हम चाहते हैं कि हज़ार, पाँच हज़ार करोड़ रुपए, छः हज़ार करोड़ रुपए ये इन्वेस्ट करें इंडिया में। कई चाइनीज मेजर कंपनीज हैं, वो तो इन द फ्यूचर में मैं ये भी कहूंगा लाखों करोड़ों रुपए पंप करने को तैयार हैं इन द इंडियन मार्केट. इसका रीजन क्या है? रीजन बहुत ही सिंपल है, बड़ी आबादी है, ह्यूज ग्रोथ पोटेंशियल है, अनटैप्ड मार्केट है यहाँ पर अभी भी। और बहुत ही सिंपल भाषा में चाइना एक ऐसा देश है जो आज के समय बैठा है कैश पर। अब मान के चलो एक आदमी है, उसको कांस्टेंट ग्रोथ चाहिए, वो चाहता है बस उसका पैसा ग्रो करता रहे और उसके पास एफडी की ऑप्शन है नहीं, क्योंकि कंट्रीज के पास एफडी की ऑप्शन नहीं होती, उनको हमेशा निवेश ही करना होता है और निवेश से ही उनका पैसा बढ़ता है। तो दुनिया में आज के समय निवेश करने के लिए अगर 5 सबसे बेहतरीन देश हैं तो इंडिया की गिनती टॉप 3 में या फिर इवन टॉप 2 में आती है। ये मैं नहीं कह रहा, ये इससे पहले आईएमएफ और वेरियस और इकोनॉमिस्ट कह चुके हैं कि इंडिया में ग्रोथ पोटेंशियल कमाल का है। तो ये लोग चाहते हैं कि इंडिया में ये लोग निवेश करें ताकि इनका पैसा भी आने वाले 5-6 साल में और ज्यादा ग्रो कर पाए, ये भी कमा पाए विद इंडिया। मगर भारत सरकार ने अप्रूवल यहां पर दी नहीं, तो जो ये हजारों करोड़ की इन्वेस्टमेंट है ये भी बस पड़ी है पेंडिंग में। और ये तो वो लोग हैं जिन्होंने सरकार को अप्रोच किया। चाइना के कई इन्वेस्टर इंडिया की पॉलिसी देखकर इतने निराश हो गए कि उन्होंने सरकार को भी अप्रोच ही नहीं किया है, मगर उन्होंने इनफॉर्मल तरीके से कह दिया है कि जैसे ही ये पॉलिसी चेंज होती है, जैसी भारत सरकार अलाउ करती है कि चाइनीज कंपनीज निवेश कर सकती है भारत में, ये लोग billions of dollars pump in कर देंगे इंडियन कंपनीज में। अब यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि भारत की नीति इतनी जल्दी चेंज हो गई, हमने अप्रैल 2020 में चाइना का एफडीआई इनडायरेक्ट तरीके से ब्लॉक कर दिया, अब आप कह रहे हैं कि ठीक है इनका निवेश अलाउड है। तो यहाँ पे आपको समझना होगा कि अप्रैल 2020 में स्थिति कंप्लीटली डिफरेंट थी। यहाँ पे आप देखोगे ये निफ्टी का चार्ट है, जिस तरीके से सेंसेक्स है उसी तरीके से जो प्रीमियम शेयर होते हैं उनका बनता है निफ्टी। तो कि मार्च अप्रैल में एक ह्यूज स्टॉक मार्केट क्रैश आया था जब कोविड 19 की खबर पहले पहले सामने आई थी। दुनिया भर के कंट्रीज में लॉकडाउन था, डर का माहौल था। और यहाँ पे आपको याद होगा कि अप्रैल के आसपास जो निफ्टी है ये 8000 से भी कम थी। हमारी कई जो बड़ी कंपनीज हैं, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, मारुति, इनके शेयर करीब 50 से लेकर 60 परसेंट तक गिर गए थे। बहुत ही सस्ते रेट पर इंडियन कंपनीज के शेयर अवेलेबल थे। तो डर ये था कि यहाँ पर चाइनीज कंपनीज जिनके पास डॉलर्स है, जिनके पास कैश बहुत सारा है, ये बड़ी क्वांटिटी में इंडियन शेयर्स परचेज करके एक बहुत बड़े हिस्सेदार ना बन जाए, ये चीज हमको रोकनी थी। तो उस टाइम इंडिया ने क्लेवरली जो चाइना का निवेश है ये कर दिया ब्लॉक। और आज के समय आप अगर देखो तो Indian market all time high पे है। जो भी कंपनी थी हमारी, चाहे बजाज फाइनेंस हो, चाहे मारुति हो, टाटा मोटर्स हो, सबके शेयर आप अगर देखोगे तो 60 60 70 70 परसेंट भागे हैं पिछले कई महीनों में। तो अब हमको ये डर नहीं है कि बहुत ही सस्ते रेट पर चाइना अग्रेसिव तरीके से बहुत सारा स्टेक परचेज कर लेगा इन कंपनीज का। अब अगर चाइना ठीक है शेयर उठाता भी है तो उनको बहुत ही बड़ा प्राइस भी पे करना पड़ेगा। तो नीति भारत की काफी हद तक अच्छी थी, सही टाइम पे हमने उनका निवेश रोक दिया, अब यहाँ पे हम अलाउ कर रहे हैं। और इंडिया की जो मार्केट है इसका आकर्षण इतना ज्यादा है, यहाँ पे इन्वेस्ट करने को लोग इतने बेताब है कि इस प्राइस पर भी आप देखेंगे कि कई चाइनीज इन्वेस्टर्स भारत में निवेश करना पसंद करेंगे। और ये भारत के लिए भी इंपॉर्टेंट है। हमें समझना होगा कि देखो चाइना के साथ पचासी प्रॉब्लम्स हैं, चाइना पाकिस्तान को सपोर्ट करता है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में, चाइना इंडिया की एंट्री ब्लॉक करता है, एनएसजी में दुनिया भर की प्रॉब्लम्स है चाइना के साथ, मगर फिर भी चाइना एक नेबरिंग कंट्री है और उसके पास बहुत सारा कैश है। और इंडिया को इन द फ्यूचर अगर डेवलप करना है तो चाहिए होगा बहुत सारा निवेश। हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी, ये ओपनली कह चुके हैं कि अगर इंडिया को कोरोना वायरस हिट इकोनॉमी को उठाना है, वापस ग्रोथ को रिवाइव करना है लंबे समय के लिए, तो हमको 50 से लेकर 60 लाख करोड़ का फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा। तो ये जो इन्वेस्टमेंट हमको चाहिए इसमें चाइना का काफी बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन रहने वाला है, कई कंट्रीज का और भी होगा। इसमें आप देखेंगे फ्रांस भी कंट्रीब्यूट करेगा, यूएस भी करेगा, जर्मनी, बहुत से कंट्रीज यहाँ पे इंडिया में निवेश करेंगे। और निवेश करने का रीजन भी ये है, उनको भी पता है कि इंडिया से ज़्यादा स्टेबल और सेफ एनवायरनमेंट निवेश करने के लिए उनको शायद ही दुनिया में कहीं पर मिले। तो भारत का यहाँ पे जो निर्णय है ये बहुत ही सोच समझकर और सही टाइम पे लिया गया है। और ये मैं कहूँगा एक शुरुआत है गोल्डन पीरियड ऑफ फ्रेंडशिप की बिटवीन इंडिया एंड चाइना। अब फ्रेंडशिप का मतलब ये नहीं है कि बाकी सब इश्यूज हम भूल जाएंगे। फ्रेंडशिप का मतलब यही है कि वहां से बहुत सारा निवेश आएगा इंडिया में, कई चाइनीज कंपनीज हैं ये इंडिया में अपना सामान बेचेंगी। आप ये भी देखेंगे शायद कि शी जिनपिंग का भारत में बहुत ही भव्य स्वागत हो और ये इंडिया में आके काफी अच्छी बातें करे कि इंडिया के साथ रिलेशन स्ट्रांग होने चाहिए, हम इंडिया की हेल्प करेंगे, हम भी चाहते हैं कि इंडिया ग्रो करे। और इसका रीजन भी है, डोनाल्ड ट्रंप के हटने के बाद चाइना के पास अब कोई रीजन नहीं है दुनिया में अग्रेसिव होने का। डोनाल्ड ट्रंप शायद अकेले यूएस प्रेसिडेंट थे पिछले 50-60 साल में जिन्होंने चाइना पर इतना प्रेशर डाला कि चाइना को मजबूरी में आके अपनी मिलिट्री पावर दिखानी पड़ी ये शोकेस करने के लिए अपनी जनता को कि चाइना कमजोर देश नहीं है। अब देखिए जो बाइडन आ चुके हैं, शायद इतिहास में उनसे ज्यादा प्रो यूएस प्रेसिडेंट कभी आया ना हो। जो बाइडन ने तो हाल ही में यह भी कह दिया था कि जो उइगर मुस्लिम्स के साथ कर रहा है चाइना वो उनका इंटरनल मैटर है और उसको लेकर यूएस ज्यादा आलोचना करेगा नहीं इन द फ्यूचर. तो चाइना काफी हद तक रिलैक्स्ड है आज के समय, उनके पास अब ज्यादा रीजन नहीं है कि वो इंडिया के अगेंस्ट अग्रेशन करे। अब चाइना आराम से आने वाले 10 साल तक यही चाहेगा कि पीसफुल तरीके से ये भी ग्रो करे, जो आसपास के देश हैं उनके साथ भी पीस हो, क्योंकि चाइना को पता है कि आने वाले 10 साल में ये आराम से यूएसए को रिप्लेस कर देंगे as the biggest military power in the world. उसके बाद हो सकता है कि चाइना फिर से अग्रेशन करे, उनकी जो रणनीति है बदलेगी, मगर आने वाले कई साल काफी पीसफुल रहने वाले हैं इन एशिया। तो ये है अंत इस वीडियो का। उम्मीद करता हूं काफी कुछ आपको जानने को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.
बात करें अगर आज इस वीडियो की तो देखा जाए तो इंडियन गवर्नमेंट जो है उसने एक बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है, जो यानी कि पहले इतने ज़्यादा क्लैशेस चल रहे थे, उसके बाद जो है जैसे इन्वेस्टमेंट रुकवा दी उनकी चीज़ों को देखते हुए, फिर उसके बाद अब दोबारा से वो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किए, तो मेरा ख्याल है बहुत अच्छा जो है ये डिसीजन है।
वेल, मैं यहाँ पर कहूँगी कि मौसम क्लैशेस से पहले ही उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट रुकवा दी थी, जैसे कि वीडियो में भी बताया गया। और जब हम लोगों ने लास्ट टाइम पर जो वीडियो देखी थी जिसका जिक्र इस वीडियो में भी सर ने किया कि किस तरीके से चाइना ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखाया कि उनके सिर्फ चार फौजी जो हैं वो इसमें मारे गए।
हम्म।
लेकिन मैं यहाँ पर बोलूँगी तभी भी मैंने ये बात कही थी कि चाइना को ये चीज़ रियलाइज़ हो गई है कि अब इंडिया जिस स्टेज पर है वो ज़्यादा उसके साथ ज़्यादा देर तक नहीं लड़ सकता।
हम्म।
और वैसे भी इंडिया को एक डोमिनेशन थी इस आ, मैं कहूँगी कि जो भी सिचुएशन थी, जैसे कि ब्लैक टॉप पर इंडिया का एक पूरा होल्ड था, तो वो सारी चीज़ें देखकर और अभी जिस तरीके से एकदम चाइना ने अपनी स्ट्रैटेजी बदली है, तो मुझे ऐसा लगता है पॉजिटिव चीज़ों के साथ साथ बहुत ज़्यादा अलर्ट रहने की भी ज़रूरत है।
हाँ। हम्म। बिल्कुल लाज़मी बात है। इससे पहले अगर हम 1962 की बात करें तो उसमें भी है जो है फ्रेंडशिप का एक माहौल बनाकर जो कुछ हुआ वो सब जानते हैं। लेकिन अगर अब बात की जाए तो फिर जो है वो कहते हैं ना चारों तरफ अपनी आंखें खुली रखना, तो वो चीज़ तो रखनी पड़ेगी। दूसरी जो है जब ये कोरोना हुआ, क्लैशेज हुए, जो एफडीआई ने एक पॉलिसी बनाई, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की जो पॉलिसी बनी कि जिस कंट्री से भी इन्वेस्टमेंट आएगी उसे जो है गवर्नमेंट का अप्रूवल होना बहुत ज़रूरी था। तो ये चीज़ें जो है आप टाइम को देखते हुए अपनी पॉलिसीज बदलें, अपने मुल्क को ग्रो करें, तो ये वाकई बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं।
अच्छा, इसमें मैं इंडियन गवर्नमेंट को एक चीज़ का क्रेडिट देना चाहूँगी कि जो एफडीआई के बारे में उन्होंने पॉलिसी बनाई कि जैसे पहले था कि डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो जाती थी, उसके बारे में कोई आई थिंक जहाँ तक मुझे समझ में आई है इतना ज़्यादा वो जांच पड़ताल नहीं की जाती थी, लेकिन अब एक प्रॉपर आपको प्रपोजल देना पड़ेगा, फिर उसके बारे में गवर्नमेंट सोचेगी या जो उससे रेलेवेंट डिपार्टमेंट होगा वो सोचेगा कि क्या हम लोगों को इसमें कितना फ़ायदा है।
हाँ। हम्म।
ऑब्वियसली वो सारी चीज़ें देखेंगे या हमारे कंट्री को क्या फ़ायदा हो सकता है या इससे बाहर वाले लोगों की ज़्यादा डोमिनेशन हो सकती है या नहीं हो सकती, या जो हमारी कंट्री की अपनी मार्केट है उसको कोई प्रॉब्लम होगी या नहीं होगी।
बिल्कुल।
आई थिंक ये सारी चीज़ों का भी ख्याल रखा जाएगा। तो आ, मुझे लगता है कि ये एक बहुत ही एक अच्छा स्टेप है और जिस टाइम पर ये स्टेप लिया गया और अब जिस टाइम पर इस स्टेप को दोबारा से मैं कहूँगी कि शुरू किया जा रहा है, दोनों परफेक्ट टाइम है।
हम्म।
और एक चीज़ जिसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखा गया इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, और वो ये कि जो जिस टाइम पर जो कोरोना भी आया और साथ में शेयर मार्केट जो है वो काफ़ी नीचे चली गई, उस टाइम पर एग्जैक्ट जब ये मैं कहूँगी कि आपने एक इस चीज़ को रिस्ट्रिक्ट किया गया कि कोई भी डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी क्योंकि स्पेशली चाइना से ख़तरा था, तो मुझे लगता है कि ये चीज़ बहुत एक अच्छी है, एक सही टाइम पर सही स्टेप लिया गया।
कोरोना आया, हाँ वो बेसिकली वही बात आ गई ना कि आपने अपनी पॉलिसी को खतरा देखते हुए फौरन चेंज कर ले कि नहीं भाई पहले इस तरह था अब इस तरह होगा।
हम्म।
ये नहीं कि अब जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अगर वो उठा लेते शेयर मार्केट, फिर लाजमी बात है इंडिया के लिए काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती गवर्नमेंट के लिए, लेकिन उन्होंने बहुत अच्छा स्टेप लिया जो गवर्नमेंट की तरफ से लिया गया।
बिल्कुल।
और उसके अलावा बात करें चाइना और यूएस की, तो नो डाउट ट्रंप जो है उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है वो चाइना के साथ किया, क्योंकि एक प्रॉपर ट्रेड वार जो है वो चल पड़ी थी दोनों के बीच में।
हम्म हम्म।
पूरी दुनिया ने देखा कि उस ट्रेड वॉर के क्या क्या इम्पैक्ट हुए। लेकिन अब जो बाइडेन आ गए हैं तो ये भी सुनने में काफ़ी आ रहा है कि उनकी पॉलिसीज काफ़ी फ्लेक्सिबल हैं, वो इतना ज़्यादा चीज़ों को लेकर नहीं करते, वो अपने देश के बारे में ज़्यादा सोचेंगे।
और यहाँ पर एक चीज़ मैं डिस्कस करना चाहूँगी ऑटोमोबाइल के बारे में। अगर देखा जाए तो इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है, उनकी खुद की भी लोकल बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर मैं कहूँगी पोटेंशियल है ऑटोमोबाइल में।
बिल्कुल।
अभी हम लोग देखें रिसेंटली कि हम लोग को इलेक्ट्रिक कार्स भी नज़र आ रही हैं और आई थिंक दो तीन दिन पहले इसका इनोग्रेशन भी किया गया, मैं हिंदी वर्ड बोल रही थी, उद्घाटन किया गया है, हाँ जी, पीएम की तरफ से आई थिंक इलेक्ट्रिक स्टेशन का।
<laughs> उद्घाटन।
तो मैं ये बात सोचती हूँ कि जो चाहे वो टेस्ला है चाहे वो चाइना है, कोई भी कंट्री की जो कंपनी है वही देखती है कि आने वाले टाइम में हमें फ़ायदा कहाँ पर है। और नो डाउट आज के टाइम में अगर हम आने वाले टाइम के बारे में प्रिडिक्ट करें तो इंडिया में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है कि आने वाले टाइम में वहाँ की जो यूथ है, वहाँ का टैलेंट, वहाँ की लेबर, वो सब कुछ मैं कहूँगी कि काफ़ी ज़्यादा है फेवर में जाती है कि इन्वेस्टर के।
हम्म। बिल्कुल।
और इसके साथ हम थोड़ी सी और बात करेंगे कि जो चाइना की बात की उन्होंने और यूएसए की बात की और बीच में जो मुस्लिम्स की बात की, तो मुझे ऐसा लगता है कि इस चीज़ पर बाकी जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनको ज़्यादा सोचना चाहिए, उनको सोचना चाहिए कि क्यों ऐसा हो रहा है, उस चीज़ पर बात करनी चाहिए।
हाँ। एक्शन लेना चाहिए, सोचना चाहिए, बिल्कुल।
बट अनफॉर्चुनेटली हम में से बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता और जब पता चलता है तब भी हम कुछ नहीं कर पाते। तो मुझे लगता है कि एक ऐसी सोच लोगों में आनी चाहिए, क्योंकि जुल्म जुल्म है, चाहे वो कहीं पर भी होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो मुस्लिम कंट्रीज बाकी और बहुत सारी चीज़ों में इंटरेस्टेड होते हैं, उनको चाहिए कि कुछ चाइना की तरफ भी जाएं और उनसे बातचीत करें। वेल गाइज, ओवरऑल बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो थी, बट फिर भी मैं यहाँ पर मेरा जो एक स्टैंड है, मैं यही बोलूँगी कि चाइना चाहे जितना भी अच्छा है बट वो कभी भी काबिल एतबार नहीं हो सकता। <laughs> लेकिन अच्छी चीज़ ये है सबसे सीरियसली कि इससे जो हमारा रीजन है इस पर बहुत ज़्यादा एक मैं कहूँगी कि अमन और शांति से हम लोग रहेंगे और एक पॉजिटिव इम्पैक्ट रहेगा, क्योंकि इंडिया और चाइना दो बड़े कंट्री हैं हमारे साउथ एशिया के।
हकीकत है, बिल्कुल।
नहीं, वो चाइना नहीं आता, बहुत <laughs> वहाँ बता दिया था।
हमारे एशिया में।
हाँ एग्जैक्टली, सॉरी, हमारे एशिया में। वेल गाइस, ये तो थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगेगी। आपका क्या सोचना है इसके बारे में जरूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा comment सेक्शन में, और रखें हमें अपनी दुआओं में याद। हमारी वीडियोस हमारे channel videos and keep us in your prayers.
Like, subscribe, share, good bye.